चलिए इस सवाल में भी परचेज consideration निकालना है, लेकिन हर एक सवाल के ऊपर एक बात लिखा हुआ था, पॉइंट लिखा हुआ था सर। क्या लिखा हुआ था सर? एक पॉइंट, पॉइंट ये लिखा हुआ था कि आपको नेट एसेट्स मेथड से निकालना है या नेट पेमेंट मेथड से। इस सवाल में कुछ भी नहीं कह रहा कि आपको नेट एसेट्स मेथड से निकालना है या नेट पेमेंट। हम इस सवाल को दोनों मेथड से कर लेंगे और एक बात ध्यान रखना, दोनों मेथड से आंसर हमेशा अलग आता है। ऐसा नहीं है कि नेट एसेट्स मेथड हो चाहे नेट पेमेंट मेथड हो, तो दोनों से परचेज consideration ऑलवेज सेम आएगा। दोनों बातें अलग अलग हैं, दोनों से आंसर सेम आ भी सकता है और अलग भी आ सकता है, इस बात का ध्यान रखिएगा। सवाल पढ़ लेते हैं, जानकारी क्या देता है वो पढ़ लेते हैं, समझ लेते हैं। सर इसके अंदर कुछ लाइबिलिटी और कुछ एसेट्स दे रखा है हमें। कहता है the company taken over Radha limited, और ये राधा लिमिटेड का the company take over by Radha limited. अच्छा, राधा लिमिटेड ने खरीद लिया है इस वृंदा लिमिटेड को, तो वृंदा लिमिटेड एक कंपनी है जिसको राधा लिमिटेड खरीदने जा रहा है। इसके बाद calculate the purchase consideration if agreement providing the following terms. अब हमें सवाल में देखना पड़ेगा कि अगर सारे एसेट्स की हमें मार्केट वैल्यू मिल जाए तो हम मार्केट वैल्यू से भी निकाल सकते हैं, यानी नेट एसेट्स मेथड से भी निकाल सकते हैं। और अगर सवाल में ये पता चल जाए कि सामने वाली कंपनी को बोला कि तेरे को ये दे देंगे, तो नेट पेमेंट मेथड से भी आ जाएगा। कहता है Radha limited take over the business Vrinda limited on the basis of balance sheet के हिसाब से। कहता है agree take over only the assets of, कहता है इसके सारे एसेट्स नहीं लेंगे, जो इसके अच्छे एसेट्स है वही लेंगे। कहता है Radha limited agree take over only the assets of Vrinda limited. कौन कौन से assets? Over only the assets of, इसके सारे एसेट्स लिए जाएँगे। Radha limited take over the business of Vrinda limited took the value of except, मतलब गुडविल नहीं लेंगे, गुडविल को छोड़ देंगे। कहता है कि Radha limited took over the business of Vrinda limited book value, सबके बुक वैल्यू को लिया जाएगा, लिमिटेड के बुक वैल्यू को, एक्सेप्ट गुडविल का बुक वैल्यू नहीं लेंगे हम, लैंड एंड बिल्डिंग का बुक वैल्यू नहीं लेंगे, प्लांट एंड मशीनरी का बुक वैल्यू नहीं लेंगे। आगे कह देता है plant and machinery which are value ten percent and forty percent and fifty percent more than the book value. हर किसी को हम बुक वैल्यू पे ले लेंगे, लेकिन जो ये एसेट्स दिख रहा है ना, ये तीन एसेट्स, इसको बुक वैल्यू पे नहीं लिया जाएगा, मार्केट वैल्यू पे हम लेंगे। कहने का मतलब है भैया गुडविल जो है Which are valued ten percent. Goodwill को हम दस परसेंट की वैल्यू पे उठाएंगे और उसका जो लैंड एंड बिल्डिंग है चालीस परसेंट की वैल्यू पे उठाएंगे, और सॉरी फिफ्टीन परसेंट मोर देन, ज्यादा दस परसेंट से ज्यादा पे उठाएंगे और चालीस परसेंट से ज्यादा पे पंद्रह परसेंट। यानी इस लाइन का कहने का मतलब क्या है सर, इस लाइन का कहने का मतलब है कि जो हम इस कंपनी के सारे एसेट्स लेने के वचन दे रहे हैं आपको, तो सारे एसेट्स नहीं लेंगे। एक तो हम आपकी कंपनी का गुडविल नहीं लेंगे, एक आपके कंपनी का लैंड एंड बिल्डिंग नहीं लेने वाले, एक आपका प्लांट एंड मशीनरी नहीं लेंगे। और ये सारे एसेट्स नहीं लेने का मतलब बुक वैल्यू पे नहीं लेंगे, मतलब जितना साहब इसके अंदर दिख रहा है उसी वैल्यू पे नहीं लेंगे, इसका हम वैल्यूएशन करके लेंगे और बाकी जितने भी एसेट्स है स्टॉक डेटर उसे हम इसी वैल्यू पे ले लेंगे। आगे कहता है उसका वैल्यूएशन दस परसेंट, चालीस परसेंट, पंद्रह percent more than the book value of respectively. मतलब सर जो भी वैल्यू दे रखा है इससे ज्यादा वाले वैल्यू को हम इसको कंसीडर करके लेंगे। समझ में आ रही है बात आपको? तो यानी यहाँ एसेट्स लेने की बात हुई तो कुछ एसेट्स को बुक वैल्यू पे लिया जा रहा है, कुछ एसेट्स को मार्केट वैल्यू। तो कहीं ना कहीं यहाँ पे हमें नेट एसेट्स मेथड का भी बन सकता है हिसाब किताब। आगे Radha limited take over the assets of Vrinda limited ten percent less than the book value except the, सबको ten percent book value, land and building, land and building तो ऊपर भी था, and liability of balance sheet figure. कहता है राधा लिमिटेड ने टेक ओवर किया assets of Vrinda limited ten percent less than the book value. कहता है टेन परसेंट लेस देन लेंगे हम, जो बाकी का बच गया बुक वैल्यू उसका दस परसेंट कम करके लेंगे, except land and building. Except land and building क्यों कहा गया? क्योंकि लैंड एंड बिल्डिंग ऊपर ही आ गया एंड हमारा लैंड एंड बिल्डिंग आ गया था ना इस वाले पार्ट में, हाँ, और लाइबिलिटी बैलेंस शीट में, और जो लाइबिलिटी दे रखा है उसके ऊपर, इसको छोड़कर बाकी सभी को हम ले लेंगे। बाकी लाइबिलिटी लिखना नहीं चाहिए था यहाँ पे, चलिए कोई बात नहीं। अगला पांचवा पॉइंट, यानी अभी तक देखोगे ना तो ये सिर्फ आपको क्वेश्चन समझाने की कोशिश कर रहे हैं। amalgamation का एक पार्ट है कि जितना आप इसको समझोगे फिर करोगे तो आंसर बड़ा छोटा सा निकलता है। क्वेश्चन कितना ही बड़े बला लॉन्ग हो चाहे ज्यादा बड़ा हो तो उसमें आपको आंसर बहुत छोटा निकल के आएगा। कहता है Radha limited agree to take over the business of Vrinda limited, okay, agreed value, एक मिनट एक मिनट फिर से मिटा देते हैं। कहता है द फॉलोइंग कंडीशन, कहता है question number one, question number two, question number three, question number four, five, ये हर एक क्वेश्चन अपने आप में अलग है। पहले क्वेश्चन में क्या कहा गया, हम उसके बैलेंस शीट के बेसिस पे एसेट्स ले लेंगे, पहले केस के हिसाब से पीसी निकालिए। दूसरे केस में कहा गया, तीसरे केस में कहा गया, चौथे केस में कहा गया, पांचवें केस में क्या कह रहा है, मैं एक एक केस करके कर देता हूं यहां, फिर आपको समझ में आ जाएगा। पहले केस में कहा गया उसके एसेट्स लेंगे, केस नंबर वन, पहले केस में कहा गया एसेट्स लेंगे। मैं पहले थोड़ा सा मैंने देखा नहीं, ध्यान नहीं दिया, तो इसकी बात क्या है, कहता है एसेट्स लेंगे। एसेट्स लेंगे तो मार्केट वैल्यू, मार्केट वैल्यू या फिर टोटल, बोलता है जो एसेट्स है उसी वैल्यू पे ले लेंगे, एसेट्स का वैल्यू। चलिए सर एसेट्स वैल्यू क्या क्या दे रखा है, गुडविल, गुडविल कितने का है, नंबर दो लैंड एंड अमाउंट बताते जाइएगा बस। तीन कितने, फर्नीचर, स्टॉक, स्टॉक के बाद डेटर, डेटर कितने का, डेटर के बाद बीआर, बीआर के बाद कैश कितने, तीन लाख दस हजार। बैंक के बाद प्रिलिमिनरी एक्सपेंस को नहीं लिया जाएगा। Discount on issue of debenture को लेंगे क्या, नहीं लेंगे। नेट एसेट्स में बताया था कि इसको नहीं लिया जाएगा। अब माइनस टोटल कर लेते हैं इसको, और इसमें से लेस क्या कर देंगे, लाइबिलिटी। लाइबिलिटी में शेयर होल्डर फंड को छोड़ दीजिए सर, इसको नहीं, इसको नहीं, इसको नहीं, और ये भी नहीं, ये भी नहीं, ये भी नहीं, ये भी नहीं, ये तीन चीजें आ जाएँगी। यानी सर डिबेंचर पांच लाख, डिबेंचर के बाद क्रेडिटर 195। कैलकुलेशन करते रहिएगा आप। बिल्स पेबल साठ हजार, टोटल कर देते हैं इसको, इसका टोटल क्या आएगा, इसका दो लाख उनतीस लाख पचास हजार, सर इक्कीस लाख पिचानवे हजार। Case number one done. Case number two थोड़ा सा अलग है। Sir can you please share me the link, I am not able to find it. आप कौन से लिंक की बात कर रहे हैं? इक्कीस लाख, समझ में आया पहला केस? दोनों मेथड में डिफरेंस क्या है? इस वाले मेथड में हमें कितना परचेज consideration देना है और निकालना पड़ता है, उस वाले मेथड में पहले से गिवन होता है कितना पैसा देना है। अभी देखो इसके अंदर आ जाएगा, मे भी कौन सा लगने वाला है इसमें, ये, ये वाला केस आपका, ये अभी देखिए इसी के अंदर आ जाएगा। केस नंबर टू कौन बच्चा करके दिखाएगा? केस नंबर टू में क्या कहता है देखो, Radha limited agree take over only the assets of, बोलता है हम सिर्फ इसका एसेट्स लेंगे, बाकी कुछ लाइबिलिटी वाइबिलिटी लेने के जिम्मेदार नहीं है। एसेट्स में भी अगर ध्यान दो तो ये जो दो एसेट्स है ये एसेट्स का पार्ट ही नहीं है। तो हमने जो इसका टोटल किया है that is, आप देखोगे इस सवाल को तो यानी इसके अंदर पीसी अगर इसी सवाल को करें सेकंड केस में सब कुछ सेम सेम, इसका पीसी आ जाएगा उनतीस लाख। लीजिए जी आ गया सेकंड केस कंप्लीट। समझ में आ रहा है सेकंड केस? थर्ड केस देखें, थर्ड केस कहता है Radha limited take over the business of Brinda limited at book value. Radha limited take over Brinda limited के बुक वैल्यू पे करेगा, एक्सेप्ट इन चीजों को मार्केट वैल्यू पे लेगा। इसका मतलब सर केस नंबर थ्री, अभी सिर्फ हम पीसी निकालना सीख रहे हैं, सिंपल सिंपल। आप शिफ्ट हो जाओ दूसरी जगह।
ठीक है, कुछ केसेस है, केस नंबर थ्री करने जा रहे हैं। कहता है सारे एसेट्स ले लेंगे कुछ एसेट्स को छोड़कर, जिसमें से कहा गया गुडविल, जिसमें से कहा गया प्लांट एंड मशीनरी, जिसमें से कहा गया लैंड एंड बिल्डिंग, इनको हम अपने हिसाब से वैल्यूएशन लगाएंगे जो सवाल में कह रहा है, बाकी को बुक वैल्यू पे। गुडविल दो लाख है, कहता है दस परसेंट ऊपर पे ले लो, तो दो लाख रुपए का अगर हम प्लस कर दें इसके अंदर, दो लाख का अगर हम इसमें प्लस कर दें टेन परसेंट ऊपर, दैट इज दो लाख, समझ रहे हो। आगे कहता है इसके अंदर कि भैया लैंड एंड बिल्डिंग पंद्रह लाख है, तो लैंड एंड बिल्डिंग देखा जाए तो हमारा कौन सा दूसरा पॉइंट था, उसको चालीस परसेंट ऊपर ले लेना है, तो पंद्रह लाख रुपए था, इसमें प्लस कर देंगे इसका चालीस परसेंट, दैट इज इक्कीस लाख। और लैंड एंड बिल्डिंग के बारे में क्या कहता है, ये लैंड एंड बिल्डिंग था ना, प्लांट एंड मशीनरी तीन लाख है, तो मैं थोड़ा इसे शिफ्ट कर देता हूँ, ऊपर नीचे हो गया ये, ये यहाँ जाएगा, प्लांट एंड मशीनरी नीचे आ जाएगा। हाँ जी, क्या हो गया आपको? प्लांट एंड मशीनरी देखा जाए तो कितना था, तीन लाख इंटू प्लस कितने परसेंट होगा, पंद्रह परसेंट। पंद्रह परसेंट कितना हो जाएगा इसका, तीन लाख। सभी कैलकुलेट करेंगे ऑफलाइन वाले, मैं जिससे पूछूंगा उसको जवाब देना होगा। इसके बाद प्लांट एंड मशीनरी के बाद फर्नीचर पचास हजार, सर उसके वैल्यू में कोई चेंजेस नहीं बोला गया। फर्नीचर के बाद स्टॉक चार और डेटर एक साठ, स्टॉक चार लाख और डेटर एक लाख साठ हजार। इसके बाद बताते जाइए बी आर, बी आर तीस हजार, कैश तीन लाख दस हजार। इसके बाद बाकी के फिक्टिशियस एसेट्स है जिसको लेना नहीं है, इसमें से लेस कर देंगे हम, लेस कर देंगे डिबेंचर, दैट इज कितने का था? पांच एक पिचानवे साठ, पांच लाख। और क्या माइनस कर दें? क्रेडिटर सर, क्रेडिटर एक पिचानवे और बिल्स पेबल साठ और बिल्स पेबल। चलिए सर टोटल बताएं, इकट्ठा ही बता दें सर। अट्ठाईस लाख मैंने केस इसी में बना दिया है, केस थ्री डन। अब सवाल देख लीजिए, ये था केस थ्री का आंसर डन हो गया। केस नंबर फोर में क्या कहता है, इसी अब ज्यादा टाइम नहीं लगेगा, मैंने लिख लिया है। Case number three, case number four, Radha limited took over the assets of Vrinda limited. कहता है कि राधा लिमिटेड सिर्फ उसके एसेट्स को लेने वाला है। Radha limited take over business नहीं कहा इसने, इसने कहा कि हम उसके एसेट्स को टेक ओवर करेंगे ten percent less than the book value except दस परसेंट बुक वैल्यू से कम के करेंगे, यानी लैंड और बिल्डिंग और लाइबिलिटी को, लैंड एंड बिल्डिंग और लाइबिलिटी बैलेंस शीट में फिगर है, इसमें चेंजेस नहीं करेंगे, उसके अलावा जो भी डिजिट है उसमें दस परसेंट की कमी कर देंगे। समझ में आई बात? अब पढ़िए लाइन। कहता है Radha limited take over the assets of Vrinda limited ten percent less than the book value except, दस परसेंट कम पे लेंगे, लेकिन इसको छोड़ दो भाई, इस पे दस परसेंट कम मत करना, एक एसेट्स लैंड एंड बिल्डिंग पे और एक लाइबिलिटी पे। तो हम अगर यहां पे देखें तो बट सीधी सी बात है, जो हमारा लैंड एंड बिल्डिंग ये गुडविल जो रहेगा वो दो लाख ही रहने वाला है। केस नंबर चार, लैंड एंड बिल्डिंग कितना रहने वाला है? पंद्रह लाख। नहीं, गुडविल भी कम होगा ना दस परसेंट, सिर्फ लैंड एंड बिल्डिंग को छोड़ने को बोला गया और हर किसी को क्या बोला गया, दस परसेंट कम कर दो। तो ये हमारा दो लाख का था, तो ये दो लाख का यानी एक अस्सी हो जाएगा। बीस, तीन लाख का था, दस परसेंट कम करोगे तीस हजार तो दो सत्तर हो जाएगा। पचास हजार का था, दस परसेंट कम करोगे पैंतालीस हो जाएगा। चार लाख का था, दस परसेंट कम करोगे कितना आ जाएगा, तीन लाख साठ हजार आ जाएगा। डेटर एक साठ का था, सोलह हजार कम करोगे तो कितना आ जाएगा हमारा, एक लाख फोर्टी टू या फोर्टी सिक्स, फोर्टी फोर, तीस हजार रुपए का बी आर था, दस परसेंट कम करोगे तीन हजार रुपए तो सत्ताईस हजार आ जाएगा। कैश कम कर ही नहीं सकते भाई साहब, कैश में क्या कमी करोगे? ये चीज थोड़ा सा आपको लगाना है दिमाग में, भैया कैश कहाँ से कम कर देंगे हम वहां भी। हालांकि मेरे हिसाब से इस सवाल के अंदर लिख देना चाहिए था एक्सेप्ट कैश भी, अगर नहीं लिखा है सवाल दे रखा है तो सवाल गलत मानो, क्योंकि कैश की वैल्यू में कभी कमी नहीं आएगी, ठीक है ना। हम तो प्रैक्टिकल चीजें देख रहे हैं, इस पे कोई कमी नहीं रहेगा। चलिए सर टोटल कर लेते हैं, बताइए क्या आ रहा है। एक अस्सी, पंद्रह लाख, दो सत्तर, बाईस लाख, तीन पैंतालीस कैसे आया? कौन से तीन पैंतालीस? पंद्रह परसेंट ऐड करके आया वो, पंद्रह परसेंट ऐड करके आया। हाँ जी, नीचे लाइबिलिटी भी बोल दिया था लास्ट में उसने, माइनस करेंगे ना। कहता है लाइबिलिटी, बोला कि एसेट्स की वैल्यूएशन ही और लाइबिलिटी का मत करिएगा कोई भी वैल्यूएशन। केस नंबर चार, बाईस लाख बावन हजार, टोटल चेक कर लेना भाई एक बार, मेरे को लग नहीं रहा टोटल ठीक किया है जिसने भी किया है। सर पॉइंट चार का पंद्रह लाख पचास हजार, पंद्रह लाख पचास हजार क्या कह रहे हैं, वो तो पंद्रह लाख ही रहेगा बुक वैल्यू पे। सर दो लाख बीस हजार क्यों भाई? इसके अंदर कह रखा था दस परसेंट से बढ़ा दो केस नंबर थ्री में, फोर में कह रहा था दस परसेंट घटा, इसका टोटल चेक कर लेना भाई, क्रॉस चेक कर लो, मेरे को गलत लग रहा है टोटल। यार बीस इक्यासी, भाई टोटल सही किया करो। किसने बताया था ये टोटल? आप खड़े हो जाओ। हाँ जी खड़े हो जाओ, खड़े हो जाओ, इधर आके बैठो, खड़े होके इधर बैठो पहले, आपको परेशानी ज्यादा हो रही है मेरे ख्याल से। ये यहाँ आके बैठो, आगे बैठो, आगे। इतना फुल कुमारी मत बनो, फटाफट आ जाओ जल्दी से। हाँ तो क्या है इतना इधर उधर, जल्दी आना एक रजिस्टर पेन लेके। बीस दस, ठीक है। चलिए सर, केस नंबर पांच, कैलकुलेटर निकाल लो। ठीक है सर, केस नंबर पांच, पांच में देखते हैं क्या कहता है। ये कहता है केस नंबर चार की बात करें तो आप ना सारे एसेट्स की वैल्यू दस परसेंट घटा दीजिए, लेकिन एक्सेप्ट मतलब इनको छोड़कर, किसको, एक लैंड एंड बिल्डिंग की वैल्यू को मत घटाइएगा और एक लाइबिलिटी की भी वैल्यू को मत घटाने बढ़ाने की कोशिश करिए आप, उसको वही वैल्यू रखिए जो है, और बाकी सभी में दस परसेंट की क्या कर दीजिए, कमी कर दीजिए। और देखा जाए तो यहाँ पे भी मैंने क्या करा है, सिर्फ लैंड एंड बिल्डिंग की वैल्यू को पंद्रह से पंद्रह ही रखा, बाकी सभी वैल्यू में आप देखेंगे कंसिस्टेंटली दस लाख दस परसेंट और बाकी। समझ में आई बात आपको? हाँ जी, केस नंबर पांच कहता है Radha limited agree take over the business of Vrinda limited, business कर रहे हैं, एग्रीड द वैल्यू ऑफ, कहता है एग्रीड ऑफ वैल्यू ऑफ पंद्रह लाख पचास हजार पेबल फॉर्म ऑफ दस हजार इक्विटी शेयर हंड्रेड रुपीज ईच और हंड्रेड रुपीज ईच और एक सौ पच्चीस रुपए का एक शेयर होगा बैलेंस एंड कैश। इसका मतलब क्या है, कौन सा मेथड लग रहा है? कह रहा है कि राधा लिमिटेड ने बोला कि भैया मैं तेरे एसेट्स कंपनी को ले लूंगा और मैं एग्री करता हूं कि तुझे कितना पेबल करूंगा, पंद्रह लाख पचास हजार ही दूंगा मैं तुझे। इस पंद्रह लाख पचास हजार को देने के फॉर्म में तेरे को दस हजार सौ रुपए और एक सौ पच्चीस वाला तो तेरे को दे दूंगा इक्विटी शेयर। समझ रहे हो बात? इस पंद्रह लाख यानी राधा लिमिटेड जो है उसने डिसाइड कर लिया कि भाई तेरे को देना ही ये पंद्रह लाख पचास हजार है। तो अब यहां पे एसेट्स और लाइबिलिटी का तो खेल ही खत्म हो गया। तो कौन सा मेथड हो गया? नेट पेमेंट मेथड हो गया। तो पंद्रह, अगर पीसी पूछो तो सर पीसी यही है। अब इसको थोड़ा सा डिटेल में देना है कि कितना इक्विटी और कितना कैश। तो कहता है भैया तेरे को दस हजार इक्विटी दे देंगे, एक सौ पच्चीस वाला और सौ वाला, और बैलेंस कैश दे देंगे। तो अगर, अगर देखा जाए केस नंबर क्या था हमारा पांच, तो भाई मैं तुझे इक्विटी शेयर दे दूंगा, इसने कहा कितने, दस हजार। एक का सौ रुपए था लेकिन हमारा मार्केट वैल्यू एक सौ पच्चीस है, तो एक सौ पच्चीस के हिसाब से देखा जाए तो बारह लाख और टोटल मैंने तेरी वैल्यूएशन लगाया है पीसी में पंद्रह लाख, और बाकी जो पैसा बच रहा होगा वो तुझे मैं क्या दे दूंगा, तो आप बताइए कितना कैश जाएगा। खत्म केस नंबर पांच। देखिए ठीक है, शुभम ने बता दिया, गुनगुन ने भी बता दिया, कोई दिक्कत? अगले पॉइंट पे आए, लास्ट। चलिए सर लास्ट पॉइंट कहता है राधा लिमिटेड ने, इसको मैं और बड़ा करके दिखा देता हूं आपको, है ना, जैसे जैसे होता जा रहा है थोड़ा सा जूम करके दिखा दूं। पेमेंट वाले में तो बैलेंस शीट की जरूरत ही नहीं है ना। ये देखिए, जिसको नहीं दिख रहा होगा अब दिख जाएगा। ये इसका पार्ट है, वो आप वीडियो में से देख के वो नोट कर लेंगे, ठीक है। क्या कहता है, राधा लिमिटेड डिस्चार्ज टू, बोलता है डिस्चार्ज हम इस तीन चीजें से करेंगे। कहता है discharge twelve percent debenture at a premium, इसका जो डिबेंचर होल्डर है उसको दस परसेंट, जो ट्वेल्व परसेंट डिबेंचर उसको पांच परसेंट डिबेंचर देंगे by issue of debenture Radha limited. बोल रहा है जो भाई तुम्हारी कंपनी के डिबेंचर होल्डर है उसको हम अपनी कंपनी के डिबेंचर दे देंगे प्रीमियम पे, बात खत्म। एक तो ये बात करी। अब कहता है हम इशू कर देंगे इलेवन परसेंट प्रेफरेंस शेयर सौ रुपए का एक, every eight share in Brinda limited. भाई बोलता है तुम्हारे कंपनी में जितने भी शेयर्स हैं ना, एवरी शेयर्स, जितने भी शेयर्स प्रेफरेंस शेयर है, हर एक आठ शेयर के बदले हम अपनी कंपनी का क्या कर देंगे, एक शेयर दे देंगे। Issue preference share hundred rupees each for every eight share, हर एक एट शेयर के बदले तुम्हें दे देंगे हम प्रेफरेंस शेयर। तो ये किसको देगा, प्रेफरेंस शेयर होल्डर को, यानी ये शेयर का पार्ट है हमारा। कहता है पे बीस रुपए पर इक्विटी शेयर इन कैश, और हम तुम्हें बीस रुपए हर शेयर के बदले, इक्विटी शेयर जितने भी नंबर होंगे ना, हर शेयर के बदले बीस रुपए दे देंगे। एंड इशू छह इक्विटी शेयर सौ रुपए each at a premium ten percent for five equity share in Vrinda limited. कहता है कि भैया तुम्हारे पांच इक्विटी शेयर हम रख ले गए, उसके बदले तुम्हें छह इक्विटी शेयर देंगे, और जो छह इक्विटी शेयर दिए जाएंगे वो दिया जाएगा दस परसेंट के प्रीमियम पे, दैट इज एक सौ दस रुपए का आपको एक शेयर दिया जाएगा। समझ में आई बात आपको? अब यहां पे जो पहला पॉइंट है, क्या ये पीसी का पार्ट है, मुझे जवाब दीजिए। पहला पॉइंट पीसी का पार्ट है क्योंकि ये किसको दिया जा रहा है, उसके डिबेंचर होल्डर को दिया जा रहा है। और डिबेंचर होल्डर आउटसाइडर लाइबिलिटी है। अब वहाँ के शेयर होल्डर को देने की बात करें तो सिर्फ दो ही बातें हैं, एक इशू प्रेफरेंस शेयर एवरी एट के बदले और एक क्या दिया जा रहा है हमें, इक्विटी शेयर, जो भी बोल रखा है यहाँ पे कि छह शेयर दे देंगे हर एक पाँच शेयर के बदले। अब यहाँ पे preference share every eight share in Vrinda, तो आ जाइए, थोड़ा सा नीचे करना पड़ेगा इसे, हम प्रेफरेंस शेयर का कैलकुलेशन देख लेते हैं। हमारे अगर देखा जाए तो प्रेफरेंस शेयर कितने हैं साहब, आठ लाख सौ रुपए, यानी आठ हजार तो हमारे प्रेफरेंस शेयर है, जो कि मैं लिख देता हूं यहाँ, प्रेफरेंस शेयर कैपिटल है हमारे, पीछे लिख लेते हैं। चलिए अगला method, last case, preference share capital कितने हैं, आठ हजार है, मैं लिख रहा हूं सिर्फ। और सर इक्विटी शेयर अगर सौ रुपए का एक है और बारह लाख है तो कितने का हो गया, जो इक्विटी शेयर कैपिटल था वो बारह हजार था। कहानी यही है। कहा गया भाई तुम्हारे हर एक आठ के बदले, कहता है प्रेफरेंस शेयर होल्डर, ध्यान से देखिए, कहा गया प्रेफरेंस शेयर होल्डर तुम्हारे हर एक आठ शेयर के बदले हम तुम्हें एक शेयर देंगे सौ रुपए वाला। ठीक है भाई, आठ शेयर के बदले दोगे तो डिवाइड एट हो जाएगा और इंटू में सौ हो जाएगा, तो कितने का मिल गया, आठ सौ इंटू सौ, आठ सौ नहीं हजार इंटू सौ कितने होते हैं, एक लाख या दस लाख, एक लाख। दूसरा कहा, कहा गया कि भाई हम बीस रुपए हर इक्विटी शेयर के बदले दे देंगे। अच्छा कैश, तो बताइए कैश कितना जाएगा, बारह हजार इक्विटी शेयर थे और हर एक के बदला बीस, तो बारह हजार इंटू बीस, एक तो ये दे देंगे हम आप। और इक्विटी शेयर पे क्या कहानी कह रहा है, कह रहा है भाई इक्विटी शेयर तुम्हें छह देंगे और छह की कीमत होगी दस परसेंट प्रीमियम पे, यानी एक सौ दस रुपए, और पांच शेयर के बदले, मतलब सर पांच शेयर के बदले डिवाइडेड बाय पांच इंटू में हम कितने देंगे छह, और जो प्राइस होगा एक सौ दस, प्रीमियम पे होगा ना। तो इसको सॉल्व करें तो क्या आता है, बारह हजार डिवाइड पांच इंटू में छह इंटू एक सौ दस, पंद्रह लाख चौरासी हजार। अब ये आ गया हमारा पीसी।
उन्नीस लाख। तो इस सवाल में दोनों चीजें था, समझ में आया, पांचों केस। तो आपको अब देखो इस सवाल में क्या क्वेश्चन ने कहा कि इस मेथड से करो? नहीं कहा। वो आपकी समझदारी है कि जानकारी क्या दे रहा है। अगर उसको पेमेंट के बारे में बता रहा है डायरेक्टली तो समझ जाएंगे भैया ये नेट पेमेंट मेथड है। और अगर एसेट्स बोल रहा है इतने का लूंगा, मार्केट वैल्यू बुक वैल्यू, तो ये हिंट दे रहा है कि भैया नेट एसेट्स मेथड है। तो आपको ये डिसाइड करना होगा कि भैया मेथड कौन सा लगेगा। समझ में आई बात आपको? कोई दिक्कत इसमें? क्लियर है यहां तक? ठीक है, चलिए एक और सवाल देखें। एक सवाल मैंने लिखा था, मैंने ये काट दिया था पिछली बार, है ना। इसको कह रहा था नेट पेमेंट मेथड से, हमने नेट एसेट्स मेथड से कर दिया था इसको, पेमेंट मेथड वाला हिस्सा काट दिया था, बोला था जब होगा तब कर लेंगे, चिंता मत करो। ठीक है, अब कर लेते हैं इसको। मैं इस सवाल को क्लियर कर दूं ताकि एक बार और पढ़ ले, लास्ट क्वेश्चन है ये। अब आपको, क्योंकि पिछली क्लास में हुआ नहीं था ना, हमने ये कर दिया था, पीसी सारे एसेट्स ले लिए थे और सारे लाइबिलिटी ले लिए थे और शायद बुक वैल्यू लिया था सारा ना, जो मार्केट वैल्यू था मार्केट वैल्यू लेके निकाल दिया। अब ये कहता है, देखिए कहता है T limited take over P limited, तो एक टी लिमिटेड पी लिमिटेड को टेक ओवर कर रहा है, भाई कंपनी का नाम गलत लिख किया है। कहता है thirteen percent preference share holder of P limited, यानी ये पी लिमिटेड का जो thirteen percent preference discharge at a premium ten percent issue fourteen percent preference share hundred rupees each. मतलब इस कंपनी के जो थर्टीन परसेंट वाले प्रेफरेंस शेयर हैं, इस कंपनी के प्रेफरेंस शेयर होल्डर को मैं प्रेफरेंस शेयर ही दूंगा, लेकिन बस रेट को बदल दूंगा मैं, यही कहने का मतलब है। कहता है thirteen percent preference share holder of P limited जो इसके अंदर है, डिस्चार्ज मतलब पैसे दूंगा एट अ प्रीमियम दस परसेंट, अच्छा दस परसेंट पे दूंगा और चौदह परसेंट वाला दे दूंगा। तो अगर मैं यहां पे निकालूं प्रेफरेंस शेयर कैपिटल को पैसा जाएगा, भैया था तुम्हारा कितने का, ये था दस लाख रुपए का, तो दस लाख रुपए के ही तुम्हें प्रेफरेंस शेयर मिलेंगे, लेकिन फर्क यह है कि अब तुम्हें मिलेंगे चौदह परसेंट वाले, और जो मिलेगा इसमें कुछ एक्स्ट्रा भी देंगे आपको, प्रीमियम पे आपके पैसे रिटर्न करेंगे, दैट इज टेन परसेंट, यानी एक लाख और ऐड करेंगे तो प्रेफरेंस शेयर होल्डर को दिया जाएगा टोटल नेट में समझे बात आ रही है समझे बात? कहता है net assets valued equity share, net assets valued equity share, कहता है कि net assets value पर इक्विटी शेयर पी लिमिटेड, बोलता है भैया पी लिमिटेड की इक्विटी की वैल्यूएशन जो लगाई गई यहां पे सौ है, लेकिन बन रहा है इसका वैल्यू ढाई सौ रुपए, कहने का मतलब ये है। और टी लिमिटेड का शेयर्स का वैल्यू बन रहा है चार सौ। T limited issue equity share to satisfy the equity share holder P limited, कहता है कि टी लिमिटेड जो है इशू करने जा रहा है equity share satisfy the equity share of P limited on the basis of intrinsic value. एक न्यू वर्ड आ गया सर ये, वैसे इंट्रिंसिक वाला एक सवाल जो है मैंने अभी बचाया हुआ है, देखेंगे तो इसमें कहता है, इसमें कहीं ना कहीं है इंट्रिंसिक वैल्यू, इसको अभी नहीं छेड़ा मैंने। इंट्रिंसिक का मतलब होता है, जैसे मान लो मुझे जवाब देना, मेरी कंपनी के शेयर्स की बीस रुपए का एक शेयर का प्राइस है, आपकी कंपनी का एक प्राइस है दस रुपए। अब मैंने बोला भाई मैं तेरे को अपनी कंपनी का शेयर दे देता हूं, बात खत्म हो जाएगी। तो बताओ, या फिर आ, मेरी कंपनी का शेयर्स का वैल्यू सपोज करो मैं कर देता हूं दस और आपकी कंपनी का शेयर का वैल्यू बीस है। मैंने कहा मैं अपनी कंपनी का जितना तेरा वैल्यू है ना उतना मैं तेरे को दे दूंगा, बात बराबर हो जाएगी। तो बताओ जब मैं तुम्हारी कंपनी खरीदूंगा तो तुम्हारी कंपनी का शेयर्स का वैल्यू क्या है और मेरी कंपनी का, तो मैं कितने अपनी कंपनी के शेयर दूं तो तुम्हारी वैल्यू बराबर हो जाए। आपकी कंपनी के शेयर की वैल्यू कितनी है, एक शेयर का बीस रुपए, मेरी कंपनी का, तो मैं कितने आपको शेयर दे दूं अपनी कंपनी के जो कि दोनों बराबरी पे आ जाएं, दो शेयर दे देंगे, सिंपल सी बात है। यानी अगर मैं अपनी कंपनी के दो शेयर आपको दे दूं और बोलूं अपनी कंपनी के शेयर भूल जाओ, तो बोलेगा ठीक है सर, पहले भी मेरे शेयर की वैल्यू बीस थी और आपके देने के बाद भी कितनी हो गई। तो यानी कहने का मतलब है, मैं यहां रफली वर्क कर देता हूं, यानी कहने का मतलब है मैंने करा क्या, अब पहले इसको समझते हैं, थोड़ा कॉन्सेप्ट बना ले फिर ज्यादा बेटर रहेगा। चलिए, मैंने कहा ये मेरा कंपनी है माई और ये आपका है योर कंपनी, ठीक है। मेरी कंपनी का एक शेयर का वैल्यू दस रुपए है और आपकी कंपनी का एक शेयर का वैल्यू बीस रुपए है, सपोज करिए। मेरा सवाल है कि मैं आपको कितने शेयर दूं अपनी कंपनी के, तो आपने बोला सर आप इस कंपनी को दो शेयर दे दीजिए, बात खत्म हो जाएगी कहानी, दो शेयर दे दीजिए। अब मैं कहता हूं कि आपके कंपनी के पास दस शेयर है आपके कंपनी के पास कितने शेयर है? अब बताइए मैं कितने दूं आपको। सिंपल सी बात है। दूसरे केस में अगर मैं जाऊं कि आपके पास अगर दस शेयर है आपके कंपनी में, तो मैं अपनी कंपनी के तुम्हें कितने शेयर दे दूंगा? अगर आपके कंपनी का हजार शेयर है तो मैं कितने दे दूं अपनी कंपनी का, बराबरी पे आ जाए दो हजार। अब हर किसी को एक मैथमेटिकल फॉर्म में लेके आते हैं। सर ये दो शेयर पता है कैसे आया? आपने क्या करा, बीस को डिवाइड कर दिया दस से, यानी तुम्हारी कंपनी का जो वैल्यू है वो डिवाइडेड बाय मेरी कंपनी का वैल्यू। और यहां पे आपने जो मुझे बताया कि दस शेयर है तो हमें बीस शेयर दे देना चाहिए, और रुपीस के टर्म्स में बात करूं तो वही रहेगा भैया दो हजार। तो कैसे आया ये कि भाई साहब पहले हम नंबर निकालेंगे तो तुम्हारे इस कंपनी के शेयर्स का वैल्यूएशन जो है वो कितना बताया मैंने, दस है, आपने बोला उसको बीस दे दो, तो इस वैल्यू के हिसाब से पहले आपने निकाला बीस बटे में दस, कितने आए आपके नंबर, नंबर जो भी आए, इसको क्या करा आपने मल्टीप्लाई कर दिया तुम्हारी कंपनी के कितने शेयर है दस से, तो आपने जवाब निकाला बीस रुपए। कैलकुलेशन में यही हो रहा है ना, ठीक है। अब हजार में आपने कहा सर दो हजार होगा, तो उसमें क्या करा होगा आपने, बीस डिवाइडेड बाई दस किया, दो हो गया, इसको मल्टीप्लाई कर दिया, भाई तेरी कंपनी के कितने शेयर है उससे मल्टीप्लाई कर देंगे, that is आपने हजार किया तो आपने बोल दिया मुझे, ये समझ में आया। अब थोड़ा सा उल्टा लेके चलते हैं, मान लेते हैं माई कंपनी और ये है आपका योर कंपनी। मैंने कहा कि मेरी कंपनी का वैल्यूएशन बीस रुपए है और आपकी कंपनी का वैल्यूएशन दस रुपए है। आपके पास पांच शेयर है या आपके पास दस शेयर है, तो बताइए मैं अपनी कंपनी का तुम्हें कितने शेयर दूं जो बराबरी पे आ जाए। तो आपको रफली दिख रहा है कि भैया पांच दोगे तो बराबरी पे आ जाएगा, लेकिन हमें ऐसा डिजिट तो मिलने वाला है नहीं ना, हमें उसको कैलकुलेटिव करना होगा। तो ऐसे सिचुएशन में मैंने क्या करा था भाई, तुम्हारी कंपनी की valuation divided by my company की वैल्यूएशन, यानी तुम्हारी कंपनी का दस डिवाइडेड बाय बीस और तुम्हारी कंपनी का कितना शेयर है दस से मल्टीप्लाई करेंगे तो जो आपने निकाला ठीक है, ये क्या निकल रहा है नंबर, और उसका जो भी फेस वैल्यू होगा उससे मल्टीप्लाई कर देंगे, हमें पता चल जाएगा। यानी अगर मैं आपकी कंपनी का एक शेयर का वैल्यू बता दूं मेरा, तो मैं क्या करता हूं आपकी कंपनी का शेयर्स का वैल्यू डिवाइड कर देता हूं अपनी कंपनी के शेयर्स के वैल्यू से और मल्टीप्लाई बाय कर देता हूं तुम्हारा कितने शेयर्स है, उससे तुम्हें नंबर ऑफ शेयर पता चल जाएगा कितना हो गया। अब मुद्दे की बात, मैंने कहा कि पांच शेयर्स आपको दूंगा, कितने रुपए वाले दूंगा?
और अगर वैल्यू निकालने जाएं तो फिर मल्टीप्लाई बाय क्या हो जाएगा इसमें, मेरी कंपनी का वैल्यू सौ हो जाएगा ना, समझ रहे हो बात। यानी मैं दोबारा आपसे क्वेश्चन पूछूंगा, बताइएगा, माय कंपनी योर कंपनी, मेरी कंपनी का पर शेयर वैल्यू सौ रुपए है, आपकी कंपनी का पर शेयर वैल्यू दो सौ है, आपकी कंपनी के पास दस शेयर हैं और इस दस शेयर को मुझे पेमेंट करना है एज पर इंट्रिंसिक वैल्यू। तो सबसे पहले तो हम ये तय करेंगे कि भाई कितने नंबर ऑफ शेयर्स देने हैं, सबसे पहले तो ये तय करोगे। तो नंबर ऑफ शेयर्स निकालने के लिए अभी इतने सारे फॉर्मूला किए थे, बोले थे भैया तेरी वैल्यू बता दे दो सौ, मेरी कंपनी का वैल्यू दस, सौ, तेरे पास कितने शेयर है मल्टीप्लाई दस, तो ये निकल के आ जाएगा तुझे बीस शेयर दिए जाएंगे। अब बीस शेयर जो दूंगा तो मैं दूंगा ना तुझे, तो जो वैल्यू अगर निकालें इसकी तो मेरे प्राइस से मल्टीप्लाई होगा, भाई तेरे को बीस शेयर दूंगा और सौ रुपए के हिसाब से तुझे दो हजार रुपए का सामान मिल जाएगा, और तेरे पास पहले भी चेक कर ले तेरे पास दो हजार का ही सामान था, समझे। चलिए यहां क्या कहता है, कहता है पी लिमिटेड जो कंपनी बिकने वाला है उसका शेयर का प्राइस कितना है ढाई सौ, और टी लिमिटेड जो खरीद रहा है उसका शेयर का प्राइस कितना है चार सौ। However, the purchase consideration to be based on the basis of pay value only face value equity share T limited hundred. कहता है इसके आगे, नहीं मैंने एक लाइन मिस कर दिया, हाँ चार सौ रुपए will issue equity share satisfied equity share holder P limited on the basis of intrinsic. जब हम कभी तुम्हारी शेयर्स का वैल्यू हमारी शेयर्स का वैल्यू अपॉन करके निकालते हैं तो इसे इंट्रिंसिक वैल्यू मेथड बोला जाता है, स्वैपिंग मेथड भी बोला जाता है, जो कि एक पूरे सवाल में करेंगे, इसमें इसमें बीच में आ गया तो मैं बता देता हूं। तो अब यहां पे अगर मैं शेयर्स आपसे पूछूं, however the purchase consideration to be base pay par value only, कहता है जो परचेस कंसिडरेशन है is to be based on the basis of par value only the face value of equity सौ रुपए, हमारी कंपनी का फेस वैल्यू रहेगा टी लिमिटेड जो कि खरीदने वाला है सौ। Debenture of P limited agree to discharge at a premium, at a premium, तो क्या ये परचेस कंसिडरेशन का पार्ट है, यानी यही पार्ट है। अब हमें शेयर्स निकालना है, मैंने बोला भाई तेरी कंपनी का वैल्यू क्या है, उसने बोला ढाई सौ है भाई, मैंने बोला मेरी कंपनी का वैल्यू कितनी है चार सौ। अब बता दे तेरे पास कितने शेयर है, नंबर निकाल लेंगे। तो उसका शेयर नंबर देखा जाए तो पांच, आ, पचास लाख था और सौ, तो भाई तेरी कंपनी के पास शेयर पचास हजार थे, और जो वैल्यूएशन लगाऊंगा वो तो मैं अपनी कंपनी का शेयर से ही लगाऊंगा। ये क्या निकल के आया सर, ये निकल के आया नंबर।
और मैं मेरी कंपनी का शेयर्स का मार्केट वैल्यू जो चल रहा है सौ रुपए का हिसाब किताब चल रहा है भाई साहब, तो मैं सौ रुपए से मल्टीप्लाई कर दूंगा। कहता है मेरी कंपनी का जो value of equity T limited का सौ रुपए है। ये किस काम आ रहा है? नंबर निकालने के। ये किस काम आ रहा है इसके? तो कितने आ गए? तीन लाख बारह हजार पांच सौ। दैट इज आपका हो जाएगा ग्यारह लाख, ऊपर ग्यारह लाख था ना, ये बड़ा कम नहीं आ गया तीन लाख बावन? हाँ वही कम, इतना कम कैसे आ गया? तो भाई साहब बयालीस लाख पच्चीस हजार में ये कंपनी बिक जाएगी, बयालीस लाख पच्चीस हजार में ये कंपनी बिक जाएगी। देखिए देखिए मैं इसके अंदर ज्यादा और भी टॉपिक जो इंट्रिंसिक वाला है, अभी भी एक टॉपिक पेंडिंग है।